Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही इजी knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, ladies cardigan में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो छः के मल्टीपल से होंगे। ये देखिए, यानी कि छः Fande, छः Fande, छः Fande, छः Fande, इसी तरह से अंत तक छः छः Fande लेते जाना है। और लास्ट में हम तीन Fande एक्स्ट्रा रखेंगे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, दो Fande स्टिच के लिए होंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये टोटल सिक्स रॉ का ही डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिक्स के मल्टीपल से अट्ठारह Fande लिए हैं, प्लस तीन Fande एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए। तो हमारे पास यहाँ पर ट्वेंटी वन Fande हो गए, इक्कीस Fande और दो Fande स्टिच के, तो टोटल तेईस Fande हमने यहाँ पर लिए हैं। और नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन Fande उल्टे, एक, दो, तीन, धागा आगे ही रखेंगे, तीन Fande स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन Fande उल्टे बनाए, दो, तीन, तीन Fande स्लिप किए, दो, तीन, ये सिक्स फंदों का पैटर्न है। देखिए दो, चार, छः, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे और तीन Fande उल्टे बना लेंगे, एक, दो, तीन, तीन Fande स्लिप करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे, एक, दो, तीन, फिर से तीन Fande उल्टे, एक, दो, तीन, धागा आगे ही रखेंगे, तीन Fande स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन। तो ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमने तीन पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में हमारे पास चार Fande बचेंगे, धागा आगे ही रखेंगे, तीन Fande उल्टे, एक, दो, तीन, स्टिच सीधा बुन लेंगे। तो पहली रॉ कंप्लीट हो चुकी है। अब देखिए दूसरी रॉ है और उल्टी साइड है, रॉन्ग साइड। एज स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन Fande सीधे, एक, दो, तीन। धागा आगे लेकर आएँगे। जो फंदे हमने पहले स्लिप किए थे उनको फिर से धागा आगे करके स्लिप करेंगे। एक, दो, तीन। ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे थे, सीधे बुने, दो, तीन, तीन फंदे धागा आगे करके स्लिप किए, दो, तीन। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन। फिर से धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा आगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, लास्ट में चार फंदे हैं, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एस स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। तो देखिए दूसरी रॉ कंप्लीट हो चुकी है। अब ये हमारी तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे और इस सारी रॉ को हम सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। तीसरी रॉ सीधे फंदों के साथ बनाएंगे। एस स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। तीसरी रॉ कंप्लीट हो चुकी है। अब देखिए चौथी रॉ है और रॉन्ग साइड है, उल्टी साइड। इस रॉ में फिर से ये सभी फंदे हम उल्टे उल्टे बना लेंगे। एस स्टिच लास्ट में सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये हमारी पांचवी रॉ है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए ये वाला जो नीचे हमने आ, ये वाला हमारा जो धागा है जो फंदे स्लिप किए थे उसको लेंगे और साथ में ये वाला जो फंदा है एक फंदा सीधा इसको भी लेंगे। दोनों फंदों के इस तरह से लेंगे और दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे सीधे बुने, दो, चार, फिर नीचे से लूप उठाकर एक फंदा ये सीधा बुना, दो फंदों का हमने एक फंदा बना दिया लूप के साथ, फिर एक फंदा सीधा, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। आप इसे इस तरह से भी बना सकते हैं। इस लूप के नीचे से इस तरह से नीडल निकालेंगे, इस फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे और इसके नीचे से लेकर आएंगे। एक फंदा सीधा, आपको जैसे भी इजी लगे वैसे ही आप बना सकते हैं। फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। फिर से ये लूप उठाएंगे और साथ में एक फंदा लेंगे और दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। तो ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमने तीन पैटर्न कंप्लीट कर लिए हैं। लास्ट में हमारे पास चार फंदे हैं, सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, ऐसे सीधा बना लेंगे। पांचवी रॉ कंप्लीट हो चुकी है। अब ये हमारी छठी रॉ है और रॉन्ग साइड है। इस रॉ में सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। स्टिच सीधा बुन लेंगे। तो ये देखिए सिक्स रॉ कंप्लीट हो चुकी है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी सिक्स रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.